Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। आप देखिए मैंने दो कलर में बनाई है। ये आधा हिस्सा मैंने एक बार बनाया है और आधा हिस्सा मैंने एक बार बनाया है। बहुत ईजी इसे बनाना, बहुत ईजी। ये ड्रेस आप पाँच और छः सात तीन साइज को पहना सकते हैं। पाँच छः सात नंबर के कान्हा जी को। ये देखिए ये रहे हमारे छः नंबर के कान्हा जी। छः नंबर के कान्हा जी को मैं पहना के दिखा देती हूँ। ये इस तरह से यहाँ पे स्लीव आएगी। ये देखिए आप इस पर चाहें तो आगे से दो फ्लावर भी बना के लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और ये हमारी ड्रेस इस तरह से आएगी। यहाँ पे हम पीछे से डोरी की हेल्प से बांध लेंगे। बहुत सुंदर लगती है पहनाने पे और इसे बनाना भी बहुत इजी है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो, और बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से ड्रेस आ जाएगी और साथ में ये है इसके मैचिंग की कैप। तो ये कैप आप इन्हें बाल लगा के भी पहना सकते हैं। मैंने थोड़ी सी ढीली ही बनाई है। ये देखें ये इस तरह से आएगी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने ये ड्रेस कैसे बनाई है कान्हा जी के लिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है, साथ में मैंने यहाँ पे टू एम एम में क्रोशिया हुक लिया हुआ है। तो आप इसमें से किसी भी एक कलर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे ये लाइट कलर से अपना स्टार्ट करती हूँ। ये हम इस, इस तरह से एक हुक बना लेंगे यहाँ पे। ये हमने यहाँ पे एक हुक बना लिया। ये देखें, सॉरी हुक मैं बोल गई, एक लूप बना लेंगे और ये देखें इसमें अपने हुक को डालेंगे और इस तरह से ऐसे हम खींचेंगे। हमारा आसानी से सरकना चाहिए। अब हमें यहाँ पे चेन बनानी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस। मैंने यहाँ पे अभी तक तेईस बनाई है चेन, पच्चीस बनानी है हमें टोटल। ये चौबीस और ये लास्ट पच्चीस, पच्चीस चेन बना ली। अब एक चेन हमारे हुक में, इसके बाद हम तीन चेन छोड़ेंगे और चौथी चेन में हम इस तरह से डाल के डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये हमने यहाँ पे देखें डबल क्रोशिया बुन दिया। फिर हम इस तरह से करेंगे, अगली चेन में डालेंगे और यहाँ पे हम फिर से डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये देखें फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डालेंगे और ये हमने डबल क्रोशिया बुन दी। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डाला और इसमें हमने डबल क्रोशिया बुन दी। इसी तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में इस तरह से डबल क्रोशिया बना दिया एक एक बार। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने यहाँ पे एक, दो दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद ये देखिए ये जो हमारा ऊन आ रहा है ये यहाँ से ऐसे पकड़ लेंगे पीछे से। अब ये हमारी यहाँ पे जो फर्स्ट चेन है इसमें हमने इस तरह से डाला, डालने के बाद फंदे को निकाला और डबल क्रोशिया बुन दी। फिर यहाँ पे हम इस तरह से सेकेंड चेन में डालेंगे, यहाँ पे हमने फंदे को निकाला, इस तरह से हमने डबल क्रोशिया बुन दी। फिर अगली चेन में डालेंगे, हमने डबल क्रोशिया बुन दी। इसी तरह हम फिर से यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुन लेंगे। तो चलिए बुनते हुए लास्ट तक आती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे बुनते हुए लगभग हम लास्ट तक आ गए हैं। तो मैं लास्ट में भी आपको दिखा दे रही हूँ क्योंकि लास्ट में कुछ लोग या तो एक्स्ट्रा बुन देते हैं या तो कम बुन देते हैं। देखिए हमारी चेन दिख रही है, ये हमने चेन में डाल के बुना और फिर यहाँ पे भी हमारी चेन दिख रही है, ये हमने चेन में डाल के बुना। जितनी चेन थी मैंने उतने में बुना है, कुछ एक्स्ट्रा या कम नहीं आपको बुनना है, बस यहीं से आपको टर्न कर लेना है। फिर देखिए इस तरह से हमने दो चेन बनाई और दो चेन बनाने के बाद फिर यहाँ पे फर्स्ट चेन से ही हम स्टार्ट कर लेंगे डबल क्रोशिया, ये इस तरह से। ये देखें ये ऐसे करके हमें यहाँ पे बुनना है, ये इस तरह से सभी चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो चलिए बना लेती हूँ, फिर आपको बताऊँ क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया सभी चेन में, हमारी तीन रो कंप्लीट हो गई। अब लास्ट में हम यहाँ पे इस तरह से एक चेन बनाएंगे, इसे लंबा करेंगे और कट कर देंगे। ये हमारा यहाँ पे चोली कंप्लीट हो गई है एक साइड की, ये इस तरह से। अब हमें क्या करना है, इसे ऐसे हमें करना है, ये देखें ऐसे करके हम इसे यहाँ से और यहाँ तक बुनेंगे। तो सबसे पहले तो हमें सिंगल क्रोशिया बुननी है। अब हम अपना ये वाला कलर लगाएंगे। तो देखें किसी भी एक साइड से हम लगा लेंगे। ये इस तरह से हमने यहाँ पे हुक को लगाया और ये हमने इस तरह से यहाँ से आप लगाएं हुक को। ये जो चेन है जिससे ये हमारा कॉर्नर पे पूरा बना रहे, नहीं तो आपका बीच में चला जाएगा। ये हमने चेन में से देखिए निकाला, निकालने के बाद इस तरह से एक चेन बनाई और सॉरी हमें यहाँ सिंगल क्रोशिया बुननी है। अब देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से सिंगल क्रोशिया बुनी, फिर यहाँ अगले वाले में डाल के बुनेंगे, फिर यहाँ इस तरह से हमें सिंगल क्रोशिया बुनना है। ये हमने यहाँ लास्ट में बुन दिया, ये देखें इस तरह से। अब क्या करेंगे, ये जिस साइड हमने यहाँ पे हुक हमारा आ रहा है जहाँ पे, वहाँ से ऐसे आपको सीधे आना है और ये वाला हिस्सा आएगा सीधाई पे, तो जो हिस्सा आएगा उसे ही बस आपको यहाँ पे ऐसे मोड़ के और बुनाई स्टार्ट कर लेनी है। तो यहाँ से हमने इस तरह से मोड़ा और ये हमने सिंगल क्रोशिया बुन दी। देखिए एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप बना लेंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ से जो भी ऊन है ये आप पीछे से इस तरह से पकड़ लेंगे तो इसी में ये आपका हाइड हो जाएगा। ये मैंने पकड़ लिया और ये देखें ये सिंगल क्रोशिया बनानी है। इस तरह से हमने डाला, यहाँ से हम फंदे को निकालेंगे और सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे। फिर अगले वाले में डाला, ये हमने सिंगल क्रोशिया बुन दी। हमें सिंगल क्रोशिया ही बुननी है फर्स्ट जब हम इसे ज्वाइंट करेंगे दोनों को, तब ये इस तरह से अगले वाले में डालेंगे और ये हम सिंगल क्रोशिया बुनेंगे।
ये इस तरह से हमने बुन दिया। ये देखें इस तरह से हमारा आ गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने एक और दो दो चेन बनाई। अब फर्स्ट वाले में हमने डाला और इस तरह से डबल क्रोशिया बनाई। फिर यहीं पे हमने एक बार और डबल क्रोशिया बना ली। इसी तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार, सॉरी दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये इस तरह से हमने देखें नेक्स्ट में भी दो बार बना लिया। फिर अगले वाले में भी हम दो बार बनाएंगे। ये देखें एक और यहीं सेम में एक और बार, फिर वही चीज़ अगले वाले में दो बार, ये एक और यहीं सेम में एक और बार। इस तरह से हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरा रो कंप्लीट कर दिया। अब यहाँ से इसे हम इस तरह से टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद हमने यहाँ पे देखें एक दो तीन, तीन चेन बनाई और इस तरह से करके हमने डबल क्रोशिया बुन दी। फिर यहाँ पे एक चेन बनाई और फिर अगले वाले में डाल के डबल क्रोशिया बुन दी। फिर एक चेन बनाई और फिर अगले वाले में डबल क्रोशिया बुन दी। फिर यहाँ एक चेन बनाई और फिर अगले वाले में डाल के डबल क्रोशिया बुन दी। फिर एक चेन बनाई, फिर अगली चेन में डाल के डबल क्रोशिया बुन दी। इस तरह से हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये अपना पूरा रो कंप्लीट कर दिया है। ये इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे ऐसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने देखें एक दो तीन चार, चार चेन बनाई। इस तरह से करेंगे। यहाँ पे एक जो हम पहला वाला अपना होल है इसे छोड़ के सेकंड वाले होल में डालेंगे और इसे लंबा करेंगे। एक बार किया, दो बार किया, तीन बार किया और ये चार बार किया। चार बार हमने किया। अब देखिए यहाँ से इस तरह से इसे पकड़ना है। पकड़ने के बाद यहाँ पे इस तरह से हमने इसे निकाला। निकालने के बाद यहाँ से आपको इसमें डालना है। डालने के बाद ये फंदे को निकाला और बुन दिया। बुनने के बाद हम यहाँ पे एक दो, दो चेन बनाएंगे और फिर से ये अगला वाला होल छोड़ देंगे। फिर देखिए नेक्स्ट वाले में डाला, ये हमने एक बार इसे लंबा किया, ये हमने दो बार किया, ये हमने तीन बार किया और ये लास्ट हमने चार बार किया। अब देखिए फिर हमें यहाँ पकड़ना है और मैं इसके साथ साथ ये वाला ऊन जो है इसे पकड़ रही हूँ। ये देखें इस तरह से ये हमने पकड़ा, यहाँ से हमने इस तरह से इसे खींच के निकाला। अब ये यहाँ पे आपका थोड़ा सा ऐसे कॉर्नर पे आपका पता चलेगा कि आपने यहाँ से पकड़ा था। तो बस हम यहाँ से डाल के इसे बुन देंगे। बुनने के बाद एक दो, दो चेन बनाई। फिर यहाँ पे एक का हमें गैप देना है और अगले वाले में एक बार, दो बार, तीन बार और ये लास्ट चार बार। चार बार हमने यहाँ पे डाला। डालने के बाद इस तरह से पकड़ के और यहाँ से हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो हमने पकड़ा था उसमें डालेंगे हुक को और बुन लेंगे। बुनने के बाद एक दो, दो चेन बनाने के बाद फिर से हमें सेम चीज़ बनानी है। तो ऐसे बनाते हुए हम पूरा यहाँ एंड तक आएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरे राउंड पे कर दिया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें अपने हुक को डाल लेते हैं। ये देखिए ये इस तरह से हमें यहाँ पे अब देखिए एक दो तीन, तीन हमने चेन बनाई। यहाँ पे फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया बनाई। अब देखिए ये सभी डिज़ाइन के बीच बीच में आपको होल दिखेगा, तो यहीं पे हमें डबल क्रोशिया बनानी है। एक बार, दो बार और ये तीन बार। फिर देखें अगले वाले डिज़ाइन के बीच में फिर हम डाल के ये एक बार, दो बार, देखिए छूट गया मेरा, फिर से बना लेती हूँ। एक बार बनाया है मैंने, देखें ये दो बार और ये लास्ट तीन बार। फिर अगले वाले में वही चीज़, एक दो और ये तीन। इसी तरह से अपना ये पूरा राउंड हम कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ से हम इसे ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद हमें ये आप पे एक दो तीन, तीन चेन बनाई। फर्स्ट चेन में हमने डबल क्रोशिया बुन दी, ये देखें। फिर यहाँ पे एक चेन बनाई और सेकंड चेन में डबल क्रोशिया बुन दी। फिर एक चेन बनाई, थर्ड चेन में डबल क्रोशिया बुन दी। फिर एक चेन बनाई, फोर्थ चेन में डबल क्रोशिया बुन दी। फिर एक चेन बनाई, ये देखें। इसी तरह हमें यहाँ पे सभी में बना लेना है। और ये बनाने के बाद फिर हम अपना यही वाला डिज़ाइन रिपीट करेंगे इसके ऊपर। यहाँ पे जैसे हमने इसके ऊपर रिपीट किया हुआ है वैसे ही ये हमारा रिपीट हो जाएगा। तो चलिए मैं बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरे राउंड पे बना दिया है। अब यही वाला डिज़ाइन हमें यहाँ पे रिपीट कर लेना है। तो हमारा सेम तरीके से रिपीट होगा। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से। यहाँ पे हमने एक दो तीन, तीन चेन बनाई। पहला वाला होल छोड़ेंगे और सेकंड वाले में इस तरह से हमने डाला, एक बार लंबा किया, दो बार लंबा किया, तीन बार लंबा किया और ये हमने चार बार लंबा किया। यहाँ से इस तरह से पकड़ेंगे और ये हमने निकाला, फिर जो हमने पकड़ा है उसमें डाला और डालने के बाद इस तरह से हम बुन देंगे। बुनने के बाद हमने एक दो, दो चेन बनाई और फिर यहाँ पे एक का गैप देखिए अगले वाले में बनाएंगे। इसी तरह से हम ये अपना पूरा रो कंप्लीट करना है। जैसे हमने ये बनाया सेम वैसे बनेगा। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये डिज़ाइन बना दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने एक दो तीन, तीन चेन बनाई। फर्स्ट वाले में डाल के हमने एक बार डबल क्रोशिया। अब डिज़ाइन के बीच बीच में तीन तीन डबल क्रोशिया बनानी है। एक दो तीन, एक दो तीन। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब फिर से हम इसे यहाँ से ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए हमें क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बनाई। अब ये नीचे से देखें तीसरी चेन में हम इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद फंदे को निकाला, निकालने के बाद हमने इस तरह से बुन दिया। फिर हमने ऐसे किया। अब यहाँ पे एक चेन छोड़ने के बाद अगली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन बनाई। यहाँ हम पीछे से इस तरह से लेंगे, फंदे को निकाला और ये हमने बुन दिया। बुनने के बाद फिर से यहाँ हम एक चेन छोड़ेंगे और अगली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ पे हमें एक दो तीन, तीन चेन है, ये देखें ये इस तरह से हमने डाला, फंदे को निकाला और बुन दिया। फिर यहाँ पे देखिए हम एक बार एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में बना देंगे डबल क्रोशिया। ये इस तरह से हमने बनाया। और फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन के बाद फिर यहाँ डालेंगे इस तरह से और ये हमने बुन दिया। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए हमने एक बार छोड़ा है एक चेन, दो बार और तीन बार, तीन बार हम एक एक चेन छोड़ चुके हैं। अब हमें यहाँ पे देखें एक बार ये हमने यहाँ पे बनाया था, अब इसके पास वाली चेन में ही मैंने डबल क्रोशिया बुन दिया। देखें एक दो तीन, तीन चेन बनाई, फिर से सेम डिज़ाइन बनाएंगे और फिर हम तीन बार चेन छोड़ेंगे। जैसे देखें ये पहली वाली मैंने छोड़ दी, इसमें डबल क्रोशिया बुन दिया। फिर एक दो तीन, तीन चेन बनाई, यहाँ से इस तरह से बुनेंगे और फिर मैंने इसे छोड़ दिया और अगले वाले में डबल क्रोशिया बुन दिया। फिर एक दो तीन, तीन चेन बनाई और ये हमने बना लिया। फिर यहाँ पे एक और छोड़ेंगे और अगले वाले में हमने बुन दिया। फिर एक दो तीन, तीन चेन बनाने के बाद इस तरह से हम इसे बनाएंगे। और अब देखिए तीन बार हम छोड़ चुके हैं तो अब एकदम पास वाले में ही मैंने इस तरह से बुन दिया। इससे ही आपका पूरा प्रॉपर राउंड शेप में ही आएगा, आपका राउंड नहीं खराब होगा। ऐसे करके हम ये इसके पूरे राउंड पे बना देंगे तो ये हमारा एक साइड का एक हिस्सा कंप्लीट हो जाएगा। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे हमने एक डोरी बना ली है सिंपल सी चेन बना के, और हमने यहाँ पे एक पीस और रेडी किया हुआ है। ये देखिए सेम तरीके से हमारा रेडी हुआ है, बस यहाँ पे कलर चेंज है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों पीसेस को आपस में सिल देंगे। तो चलिए यहाँ पे हम इसे सिल लेते हैं। ये एक दूसरे के ऊपर हम इस तरह से रखेंगे और ये देखें यहाँ पे हम ये इतनी दूर से लेके पूरा ये नीचे तक हम इसे स्टिच करेंगे। तो यहाँ नीचे से हम इसकी सिलाई स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखें एकदम सिंपल और आसान तरीके से हम इसे सिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको इसे सिलने में। बस आप जो ऊन है वो सेम कलर का डालें सुई में। तो चलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट करती हूँ और हम इसे सिल देते हैं इसी तरह से जल्दी जल्दी से।
ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी, ये हमारी ड्रेस बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। आप चाहें तो दो छोटे छोटे फ्लावर बना के यहाँ पे लगा सकते हैं। और ये है इसके साथ मैचिंग की कैप। कैप बनाना मैंने इस तरह की बहुत बार बताया है, इसलिए मैंने वीडियो में इंक्लूड नहीं किया है। तो चलिए कान्हा जी को पहना लेते हैं और देखते हैं उनके ऊपर ये कैसी लग रही है। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ड्रेस पहना दी है कान्हा जी को। आप देखिए कितना खूबसूरत सा लुक आ रहा है पहनाने पे, बहुत ही सुंदर लगती है। तो अगर आपने नहीं देखा है, वीडियो स्टार्टिंग में स्किप कर दी है, तो आप जाके देख सकते हैं। मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही पहनाना दिखा दिया है कि आप किस तरह से इसे पहना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ईजी था, आपने वीडियो में देखा ही। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।